डॉक्टर बताते हैं, अखबार पढ़ता हूं, डॉक्टर कहते हैं इस लड़ाई के अंदर सबसे बड़ा योगदान ताकत का है। जो इंसान कमजोर होता है उसके अंदर ये जरासीम जल्दी पेवस्त हो जाते हैं, और जो इंसान ताकतवर होता है उसके जिस्म की स्टेपना, उसके जिस्म की गर्मी, उसके जिस्म की हरारत मजबूत हुआ करती है, तो उसके जिस्म की हरारत कोरोना के वायरस से लड़ने का मुकाबला करने की ताकत हुआ करती है। आप रमजान के अंदर रोजे का एहतमाम करिए। रोजा बहुत सी बीमारियों को खत्म कर दिया करता है। बगैर उज़्र शरई के आप रोजे को मत छोड़िएगा। पहला रमजान इंशाअल्लाह होगा, तरावी का मामला है, इससे बड़ी और क्या इम्तिहान हम देंगे अल्लाह की बारगाह में। वो अल्लाह रब तबारक ताला जिसने जिंदगी दी है, मौत का मालिक वो है, रोजी का मालिक वो है। आज पूरे दुनिया इस बीमारी में मुब्तला होकर के इम्तिहान दे रही है। क्या कभी हमने सोचा? अपने ठंडे दिमाग से दिल पे हाथ रख करके हमको सोचना पड़ेगा। जाना, बिस्तर पे लेटना, आंखें बंद करना, ख्यालों में खो जाना, और खो जाने के बाद ये सोचना ये बला, ये मोजी मर्ज, ये कोरोना की बीमारी के जरासीम हम पे क्यों मुसल्लत कर दिए गए हैं, ये बीमारी ने हमको क्यों घेर लिया है, इसकी वजह क्या है? जब वजह तलाश करेंगे तो आपका जहन, आपका दिल, आपका ख्याल फौरन आपको जवाब देगा, दिल पुकार उठेगा, ऐ इंसान क्या सोच रहा है, सवाल कर रहा है कि बीमारी का हमला, ये बीमारी हम पर क्यों मुसल्लत की गई है? तो दिल गवाही जवाब देगा, दिल बोलता हुआ नजर आएगा, ऐ इंसान तेरी गफलत की वजह से ये बीमारी तुम पर मुसल्लत कर दी गई है। तुमने अल्लाह की नाफरमानियों को तब नाफरमानियां करना शुरू कर दी, तुमने नमाजों को छोड़ दिया, तुमने तौबा इस्तिगफार करना छोड़ दिया, तुमने अल्लाह के हुकूक को पामाल कर दिया, अतिउल्लाह व अति रसूल पे अमल करना छोड़ दिया। आज जरूरत है हमें अपने गुनाहों के मुहासबा करने, अपने गलतियों को को सोचने के लिए कि हमसे कौन सी गलती हुई है। और अल्लाह तबारक ताला को सबसे पसंदीदा अमल तौबा है। अगर आज भी इंसान, आज भी ये मुसलमान अल्लाह की बारगाह में सिर्फ दिल से तौबा कर ले और अहद कर ले कि मौला तेरे हुक्म को मैं पंज वक्ता बजा लाऊंगा, तो ये कोरोना का खात्मा भी हो जाएगा और इस बीमारी से हम बच भी सकते हैं। रात अजीज़ मिल्लत इस्लामिया, कल से तरावी शुरू, आज से तरावी शुरू हो रही हैं।
मस्जिद में जो हुकूमत हिंद ने और प्रशासन ने आपको एडवाइजरी दी है, उस पर आपको अमल करना है। पांच लोगों की इजाज़त मस्जिद में है। इमाम साहब पढ़े नमाज, मुअज़्ज़िन नमाज पढ़े, मस्जिद का अमला नमाज पढ़े, लेकिन बाहर के किसी आदमी को आने ना दिया जाए। यही घर के अंदर आप अपना इंतज़ाम रखिए। सवाल ये नहीं है कि मस्जिद में दस लोग नहीं पढ़ सकते हैं या बीस नहीं पढ़ सकते हैं। बहुत से लोगों के दिलो दिमाग में ये बात है कि मस्जिद में तो पांच पढ़ लेंगे, लेकिन हम अपनी फैक्ट्रियों में, अपने घरों में बीस पच्चीस इकट्ठा होकर के हम नमाज तरावी मुकम्मल कर लें। नहीं, हुकूमत हिंद ने जो पांच आदमी रखे हैं उन पांच आदमियों से बाहर की शर्त नहीं है, बल्कि मस्जिद का अमला है और मस्जिद के करीब का रहने वाला जो रोज पढ़ता हो नमाज, उन पांच लोगों में शामिल हो सकता है। इसी तरह से तरावी का मामला है कि घर में तरावी पढ़िए, लेकिन बाहर के आदमी की एंट्री मत होने दीजिए। ये बीमारी बाहर के आदमी अगर कोई बीमार आ गया, एक के वायरस ये चला गया, तो हो सकता है उस एक वायरस के आने से तुम्हारा पूरा घर उस बीमारी में मुब्तला हो जाए। एहतियात, तदाबीर अल्लाह के रसूल का फरमान है कि जब इस तरह की मूजी बीमारियां आए तो तुमको एहतियात करना चाहिए। नबी कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में ताउन की बीमारी आई थी मुल्क शाम और यमन के अंदर, तो नबी कौनैन ने कहा था कि इस गांव वाला उस गांव में नहीं जाएगा, उस गांव वाला इस गांव में नहीं आएगा, ताकि ये बीमारी इधर से उधर ना जाने पाए और उधर से इधर ना आने पाए। एहतियात और तदबीर अल्लाह के रसूल का फरमान है, इसलिए हम अल्लाह के रसूल के फरमान पे अमल करेंगे। रोजा रखेंगे, सहरी खाएंगे, इफ्तार करेंगे, रोजा रख करके कोरोना की जंग को लड़ते हुए नजर आएंगे और कोरोना की जंग का खात्मा करते हुए नजर आएंगे। रात इस पुरफतन माहौल के अंदर सबसे बड़ा नुकसान जो हुआ है वो हमारे मदारिस इस्लामिया का हुआ है। इस लॉकडाउन के चलते हुए जितने भी हिंदुस्तान के मदरसे हैं वो सब अपनी अपनी जगह पे हसरत भरी निगाहों से देख रहे हैं। उन लोगों को जो उनके तरफ ख्याल किया करते थे और उनकी तरफ तवज्जो दिया करते थे, अपना नज़र करम किया करते थे, आज वो मदारिस के सफ़रा नहीं आ सकते हैं।
सुफरा लॉकडाउन की वजह से अपने अपने इलाकों में महदूद हैं, अपने अपने इलाकों के अंदर बैठे हुए हैं। लेकिन इस दौर के अंदर सबसे बड़ी समस्या यह है कि एक तरफ मदारिस हैं और दूसरी तरफ वो गरीब मजदूर, रिक्शे वाला, दिहाड़ी वाला है जिसके घर में खाने को नहीं है। सदका निकलेगा, खैरात निकलेगी, ज़कात निकलेगा निकलेगी, फितरा निकाला जाएगा। इन सब के मुस्तहिक सबसे बड़ा हिस्सा और सबसे बड़ा जो योगदान होना चाहिए उन गरीबों का होना चाहिए जो गरीब परेशान हैं। अफ्तार के वक्त जब हम अपने दस्तरखान पे बैठें तो इसका ख्याल होना चाहिए कि पड़ोस में रहने वाला मुसलमान जो रोज़े के आलम में है, क्या उसके घर में भी अफ्तार बनी है या नहीं बनी। हम अपनी अफ्तार कम करेंगे, उन गरीब पड़ोसियों, गली वालों के घर में अफ्तार भेजने का एहतमाम करना चाहिए। रोज़ा तकवा परहेजगारी का नाम है और तकवे के अंदर सबसे बड़ा जो सबसे बड़ा अमल होता है तकवे में, और तकवे का जो दारोमदार होता है वो नफ्स का हुआ करता है। और जिसने इस रमजान के महीने के अंदर, मुकद्दस महीने के अंदर रोजे के साथ साथ अपने नफ्स को कंट्रोल कर लिया और नफ्स को कंट्रोल करने के बाद उन गरीब लोगों का ख्याल किया, अल्लाह तबारक ताला उन्हीं को मुत्तकी और परहेजगारों में शुमार करता हुआ नजर आए। रात इसलिए मदारिस इस्लामिया का ख्याल रखना है, लेकिन उस ख्याल के साथ साथ ऐसा ना हो जाए कि आपके गली मोहल्ले का कोई गरीब भूखा सो जाए। इंसानियत को बचाना और इंसानियत को खाना खिलाना बहुत बड़ा इंसानियत का काम हुआ करता है। मेरे नबी का फरमान है, पड़ोस का रहने वाला कोई भी हो, उस वक्त तक के तुम पे खाना जायज़ नहीं है कि पड़ोस का रहने वाला भूखा सो जाए और तुम खाना खा जाओ। नहीं, पहले पड़ोस के खाना खिला देना, पड़ोसी को खाना खिला देना, पड़ोसी का पेट भर देना, बाद में तुम खाना खा लेना। तुम ही इस्लाम के पूत और सपूत कहलाए जाओगे और तुम ही इस्लाम के सच्चे सिपाही माने जाओगे। इसलिए इस रमज़ान मुक़द्दस के महीने के अंदर मेरी आपसे अपील है कि जो मदारस इस्लामिया हैं उनका भी ख्याल रखा जाए, लेकिन उनके ख्याल के साथ साथ उन गरीब लोगों का ख्याल रखा जाए जो बेचारे इस वक्त कारोबार से बेकार हो चुके हैं, मजबूर हो चुके हैं। मैं उनको सलाम पेश करता हूँ जो इस महंगाई के दौर के अंदर हमारी आला हज़रत यूथ ब्रिगेड के शाना बशाना खड़े होकर के हमारे साथ ताउन दे रहे हैं। और हम अल्हम्दुलिल्लाह आज तारीख तक जो रजिस्टर के अंदर हमारे नाम दर्ज हैं, तकरीबन 2000 लोगों को खाना उनके घरों में पहुंचाने का काम किया है। ये मैंने नहीं पहुंचाया है, बल्कि मेरे दोस्त अहबाब हैं। मैं तो एक खादिम ग़ुलाम की हैसियत से काम करता हूँ। मैं उन दोस्तों को, उन अहबाबों को, उन मिलने वालों को सलाम पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ रब तबारक ताला मौला हमारे इन मोहसिन जिन्होंने इस वक्त एहसान किया है हम पर, इनको सलामत रखे, इनके कारोबार में तरक्की अता फरमाए। और आखिर में फिर मैं एक बार ये दोबारा अपील करना चाहता हूँ कि अपनी ज़कात, सदक़ात, खैरात सबसे पहले अपने रिश्तेदार को दीजिएगा, अजीज़दार को दीजिएगा। ज़कात का मसरफ समझ लीजिए कि सिर्फ आप बेटा अम्मा को नहीं दे सकता है, बाप को नहीं दे सकता है, नाना नानी को नहीं दे सकता है, लेकिन ज़कात जो है वो अपने भाई को आप दे सकते हैं, अपनी बहन को दे सकते हैं। सैयद को ज़कात दे नहीं सकते हैं, सैयद ज़कात दिया करता है। इसलिए सैयदों को अगर कोई हमारे बीच में सैयद भी बहुत से हैं जो गरीब हैं, तो उनको ज़कात, सदका, खैरात की मदद मत करिए, बल्कि उनको नजराना पेश कीजिए और ये सोच के पेश कीजिए कि अल्लाह के रसूल की आल हैं, सैयद हैं, इमाम हुसैन की औलादों में से हैं, इनको हम अपनी नज़र पेश करते हैं। खैरात सदका खाने वाले दूसरे होते हैं, सैयद तो तुम्हारे नजराने अगर आपने पेश कर दिया तो यही नजराना तुम्हारे लिए उनकी नाना की सिफारिश बन जाएगी। हो सकता है ये अमल तुम्हारे लिए जन्नत के ज़मानत बन जाए। रात इसलिए मेरा भी मदरसा चलता है, लेकिन मैं अभी तक किसी से यह अपील नहीं किया है कि मेरे मदरसे को आप ख्याल करिए। आपका दिल चाहे तो आप दे देना, लेकिन मदरसे के साथ साथ उन गरीबों को मत भूल जाना, उन बेसहारों को मत भूल जाना, उन बेवाओं को मत भूल जाना कि जिनकी तमन्ना ये हो कि हमारे घर में खजूर आ जाए, हमारे घर में इफ्तार का सामान आ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी अल ब्रिगेड की तरफ से हमने प्रोग्राम बनाया है कि पंद्रह दिन अफ्तार का, पंद्रह दिन तक के अफ्तार का इंतज़ाम की किट हम तैयार करने के लिए जा रहे हैं और वो हर रोज़ेदार के घर में हम पहुंचाने का काम करेंगे, ताकि रोज़ेदार अपना जिस तरह से हम रोज़ा खोलें अपने दस्तरखान पर, उसी तरह से वो रोज़ेदार भी अपना रोज़ा उसी अंदाज से खोले, ताकि उसको ये एहसास ना होने पाए कि हम गरीब हैं इसलिए हमारे दस्तरखान पे ये चीज़ें मौजूद नहीं हैं। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि मौला तबारक ताला हम सब मुसलमानों को अंदर बेदारी पैदा फरमा दे, सबके अंदर, सबके दिलों के अंदर नबी कौनैन की मोहब्बत अता फरमा दे। और जो भी इस वक्त मुसलमान इस बीमारी से, बला से मुब्तला हैं, सबको सेहत व सलामती अता फरमा दे। और मौला जितने लोग भी पूरे दुनिया के अंदर इस वायरस बीमारी से परेशान हैं, उन सब का खात्मा कर दे और इस बीमारी से महफूज कर दे, वायरस का खात्मा कर दे और पूरे इंसानियत को इस बीमारी से बचा ले। अल्लाह तबारक ताला हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वाख़िर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।